चलिए तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का wifistudy चैनल पर, changing the way of learning. wifistudy is a part of Unacademy. नमस्कार, एक बार ही बताएं आवाज आ रही है आप सभी को? Good evening. चलिए जल्दी से बताएं आवाज आ रही है, फिर हम स्टार्ट करें, क्योंकि एक घंटा तो आवाज होनी चाहिए ना, इसलिए पहले कंफर्म कर लें एक बारी। टेस्ट अच्छा है और टेस्ट देखो बेस्ड एग्जाम एनालिसिस बेस्ड है सारे क्वेश्चन, और जो है टेस्ट के रूप में होंगे कि आपका टेस्ट भी हो जाए, आपके क्वेश्चन भी हो जाए प्रीवियस ईयर के जितने भी हैं, ठीक है। और सात बजे डेली होगा, सेवन पी एम की क्लास फिक्स होती है। वैसे भी आपको मैं रेगुलर टेस्ट करवा रहा हूँ चार बजे और सात बजे wifistudy में। तो अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं, एक बार बताना कनेक्टेड हूँ। चलिए तो स्टार्ट कर रहे हैं अब अपने सेशन को। और बाकी चार बजे साइंस भी पढ़िए, है ना, पढ़ना नहीं है, टेस्ट देना अभी, पढ़ने का समय गया, अब पेपर है आपके, अब टेस्ट का समय है। TEST-A-THON भी आपका एसएससी रेलवे का अवेलेबल है अनअकैडमी पे, और ये आपका स्कैन कोड उसी के लिए, ठीक है। डाउट कोई हो टेस्ट देते समय, उसके बाद डाउट भी आप पूछ सकते हैं अनअकैडमी आस्क डाउट पे। अगर आपको स्पेशली कोई स्पेशल चाहिए तो स्पेशल सेशन भी अवेलेबल है, टेलीग्राम चैनल पे जुड़ना है। बस बेसिकली आपको मुझसे मेरे टेलीग्राम पे जुड़ना है सो that आप मुझसे कनेक्ट हो सकें, मैं आपको गाइड कर सकूँ। ये टेलीग्राम चैनल है, इसे जरूर सर्च कर लेना क्लास एंड होने के बाद। फीचर और भी बहुत सारे हैं, रेज हैंड हो गया, रिपोर्ट एंड विन हो गया, ठीक है, यूज करो इन्हें, है ना। प्राइस हाइक होने वाला है, ठीक है, आपके अनअकैडमी के कोर्सेज में प्राइस हाइक होने वाला है। मेरे हिसाब से आपको इससे पहले नए बैचेस का Subscription ले लेना चाहिए, और आइकॉनिक Subscription है सारे, तो इसे यूटिलाइज करना चाहिए, है ना। जैसे आइकॉनिक Subscription एसएससी रेलवे गोल सिलेक्ट करो, सिलेक्ट करना है आपको एसएससी रेलवे। अगर आपको मेरे बैचेस चाहिए या बहुत सारे टीचर्स आपको LIVEAMAN कोड यूज करके आपको सारा Subscription मिल जाएगा डिस्काउंट के साथ। डिस्काउंट आपको जरूर मिलेंगे जब आप कोड लगाओगे, ठीक है। और तो डिस्काउंट तो अच्छी चीज़ है ना यार, लगा लेना एक बार, ठीक है, LIVEAMAN। और समय पे लीजिए, कोई चीज़ समय पे हो जाए तभी बढ़िया लगती है, ठीक है, चाहे कितनी बेहतरीन हो। चलिए इसी बात पे समय पे टेस्ट कर लेते हैं स्टार्ट। delhi police का टेस्ट एक तरीके से आपको SSC, railway, group D exam, Delhi police, उन सभी में इसका बेनिफिट होगा क्योंकि क्वेश्चन अच्छे हैं, ठीक है, क्वेश्चन अच्छे हैं। अब हम सेट वाइज कर रहे हैं, तो पहला सेट करते हैं, दोबारा तीन से चार सेट करेंगे। और टारगेट थोड़ा ना ऐसा रखते हैं, थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन है, ठीक है। अगर मैं बोलूं कि भाई पच्चीस में से सत्रह ले आओगे तो बहुत सारे बच्चे अभी सत्रह नहीं ला पाएंगे, ठीक है। आज का जो है <clears throat> आज का जो टेस्ट है सत्रह क्वेश्चन पहले टारगेट पूरा करना है। स्टार्ट कर रहे हैं पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने। चलिए पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। Most beneficial edible oil for the heart, दिल के लिए क्या अच्छा है, दिल के लिए कौन सा ऑयल अच्छा है? ठीक है, दिल के लिए तो वैसे बहुत कुछ अच्छा है, ऑयल कौन सा अच्छा है बताइए। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए जल्दी से बताइए। ऑलिव ऑयल, ठीक है। हालांकि <laughs> कमी भारत में इसका कंजम्पशन है, ठीक है, दिल के लिए अच्छा हो ना हो, बाकी चीज़ों के लिए बहुत बेकार हो जाता है, समझ रहे हो। दूसरा क्वेश्चन देखिए, बताइए आंसर क्या है। अजंता केव क्या दर्शाता है? अजंता केव क्या दर्शाता है? कुछ तो होगा अजंता केव में जो इतना अच्छा दर्शाता है सब कुछ, है ना, दुनिया जाती है देखने के लिए, क्या दर्शाया जाता है वैसा वहां पे। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है, इस क्वेश्चन का आंसर है कि भाई अजंता केव में क्या दर्शाया जाता है? जातक टेल्स, गौतम बुद्ध के जन्म की कहानियां, या फिर और कुछ। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर है गौतम बुद्ध के जन्म की कहानी। बुदान मूवमेंट स्टार्ट किया था किसने, बताइए। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, लवली सवाल है आज के। और ये अब क्लास सात बजे की फिक्स रख लो कि यार हाँ, एक माइंडसेट आपको तैयार करना है। टेस्ट एक माइंडसेट होता है, पेपर से जा, पेपर पे जा, पेपर में पहुंचने से पहले वो हमें बना के चलना है, अच्छा परफॉर्मेंस जिससे होगा आपका, ठीक है, अच्छा परफॉर्मेंस के लिए ज़रूरी है। विनोबा भावे इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, चौथा क्वेश्चन, बड़ा प्यारा नाम है, बताइए इस क्वेश्चन का answer, which organ is affected by malaria? Malaria में क्या होता है, ब्लड प्लेटलेट्स कम हो जाती है क्या, कुछ ऐसा सुना है? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। मलेरिया में क्या होता है, स्प्लीन पे कोई फर्क पड़ता है? कुछ लोग ब्रेन पे ही फर्क पड़वा दे रहे हैं, कुछ फेफड़ों पे भी पड़वा देंगे, कुछ इंटेस्टाइन तक पहुंच रहे हैं, गजब। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, स्प्लीन इस क्वेश्चन का आंसर। बेटा मलेरिया से दिमाग पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप अपने काम जैसे करते हैं वैसे ही करेंगे, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है इस क्वेश्चन, मलेरिया होने पे हॉस्पिटल में एडमिट कराया जाता है, वो वाले हॉस्पिटल में नहीं एडमिट कराया जाता, समझ रहे हो कौन से वाले में। पांचवा क्वेश्चन देखिए, बताइए फोर्थ स्टेट इसमें से कौन सा है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, फोर्थ स्टेट कौन सा है। अगर ये काम अपना अच्छे से करें तभी हम इन्हें फोर्थ स्टेट मानेंगे, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए। फोर्थ स्टेट, पार्टिसिपेट करना सारे के सारे, क्वेश्चन अच्छे हैं सारे। प्रेस इसका आंसर है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर है <laughs> प्रेस, इस क्वेश्चन का आंसर है, जब प्रेस अपनी पे आता है, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिएगा aman sir wifistudy, ठीक है, सो that आपको कंटेंट मिल सके। एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। Six question, first war of independence revolt 1857 को किसने कहा था, जल्दी से बताइए। इन्होंने इस पे पूरी कहानी लिख डाली, ठीक है, मतलब सच्चाई लिख डाली जो थी, है ना, ये कहानी तो नहीं है ये।
अच्छा, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर वीडी सावरकर इसका आंसर है, ठीक है, वीडी सावरकर इस क्वेश्चन का आंसर है। बलि, देखो बलि क्या है, यात्रा है। मैंने आपको एक क्वेश्चन कराया होगा बलि यात्रा के ऊपर। अब मैंने ये भी कह रखा है भाई यात्रा जब सवाल आता है तो आंसर क्या होता है, बताइए। बलि यात्रा है, बड़ी फेमस है, आंसर क्या इस क्वेश्चन का? जैसे पुरी यात्रा हो गया, बलि यात्रा हो गया, जगन्नाथ यात्रा हो गया, ये सारी यात्राएं एक ही जगह है, ठीक है, और ये सारी यात्रा उड़ीसा में है। एक और क्वेश्चन देखिए, आठवां क्वेश्चन, थॉमस कप, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? थॉमस कप कौन से स्पोर्ट्स से संबंधित है, आंसर क्या है? बेटा जो आ रहा है ना क्लास में पार्टिसिपेट करो, ठीक है, बिना पार्टिसिपेट करे मजा नहीं आएगा फिर। ऐसे आप बस देखने आए हैं दर्शकों की तरह तो फिर तो बहुत सारी चीजें हैं देखने के लिए, फिर पढ़ाई की कोई आवश्यकता ही नहीं है ना। तो आंसर करो, बिना आंसर के मजा नहीं आ रहा है। चलिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का? बैडमिंटन इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, नाइन्थ क्वेश्चन, बॉडी टेम्परेचर एक आम इंसान का कितना होता है? ठीक है, जैसा उम्मीद है आप सभी का है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा, कमेंट करिएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलो जैसे ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर है कि body temperature healthy human being का कितना होता है। डेफिनेटली जो है, अरे भाई 98.6 डिग्री सेल्सियस लगा रहे हो कुछ बच्चे, मुझे ये बताओ पानी कितने में उबलता है? मतलब पानी के उबलने जितना टेम्परेचर बना रहे हो बिल्कुल अपना, गजब हो, कॉमन सेंस नहीं लगाते हो बिल्कुल भी। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? दसवें क्वेश्चन का, रॉर ऑफ इंडिया कौन से पठार को कहा जाता है? जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? रॉर ऑफ इंडिया जो है किसे कहा जाता है, कमेंट करिएगा। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, जैसे रॉर ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, अब इसमें से ऑप्शन थोड़े से डिफिकल्ट है, छोटा नागपुर, ठीक है, छोटा नागपुर प्लेट्यू इस क्वेश्चन का आंसर है। इट्स इसके ऊपर एक और क्वेश्चन आता है छोटा नागपुर प्लेट्यू के ऊपर, ये mineral heartland of India भी है, ठीक है, mineral heartland of India भी है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखें, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ग्यारहवां क्वेश्चन, बंगाल का पार्टीशन कौन से वर्ष में हुआ था? अब क्या है कि दिक्कत है, चाइनीज टाइप क्वेश्चन है, 906 और 905 दोनों दे रखा है, क्या लगाना पसंद करेंगे, ठीक है बताइए आंसर क्या है। 905 और 906 जो है ऑप्शन में दे रखा है, एक बच्चे ने 907 लगा दिया, मतलब नोटा वाला कंसेप्ट फॉलो किया है बच्चे ने, ठीक है, नन ऑफ द अबव। चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर है 905, 905 इस क्वेश्चन का आंसर। बारहवां क्वेश्चन बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, निक्स ओलंपिया, पता तुम्हें ये निक्स ओलंपिया माउंट एवरेस्ट का भी 3 गुना है और ये हाईएस्ट माउंटेन है कौन से प्लेनेट पे है, बताइए। बड़ा प्यारा सवाल है, पता होना चाहिए। निक्स ओलंपिया जो है हाईएस्ट माउंटेन है, ये पता होना चाहिए आप सभी को, ये क्वेश्चन बड़ा प्यारा है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ये मार्स पे है, ठीक है। माउंट एवरेस्ट 8000, ये 3 गुना, गजब। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? कौन सी नदी किनारे वैदिक सिविलाइजेशन की स्थापना हुई? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। सिंधु घाटी सभ्यता और वैदिक सिविलाइजेशन में फर्क है इस चीज का, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा। प्यारे क्वेश्चन है आज, लवली सवाल। कौन सा क्वेश्चन था? थर्टीन क्वेश्चन था, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। सरस्वती, बिल्कुल बड़े अच्छे आंसर देते हैं आप, ठीक है। फोर्टीन क्वेश्चन देखिए, चेयरमैन राज्यसभा के कुछ आसान भी, ठीक है, सत्रह प्लस लेके जाना है, ठीक है, बेइज्जती नहीं करानी है, पंद्रह पे मत रुक जाना, सत्रह प्लस हर कोई लाना। मैंने आज वो स्कोर दिया है कि हर एक बच्चा क्रॉस करे, मैंने सत्रह बोला है तो हर एक बच्चा क्रॉस करे सत्रह के उस मार्जिन को पच्चीस में से। अगर आप लेट नहीं आए हैं तो, अगर आप लेट आए तो फिर कुछ हो नहीं सकता, पेपर में भी ऐसे ही होगा अगर आप लेट आए तो, ठीक है। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इस क्वेश्चन का आंसर है फिफ्टीन क्वेश्चन, सुसाइड बैग किसे कहते हैं? बताइए, सुसाइड बैग किसे कहा जाता है, जल्दी से बताइए। दोस्तों सारे के सारे शेयर शेयर नहीं करना है आपको, खुद एफर्ट लगाने हैं अभी, ठीक है। शेयर करोगे तो फिर आपके क्वेश्चन छूटेंगे ना, आप बस इस पे क्वेश्चन पे फोकस करो, ज्यादा से ज्यादा अपने आप आ जाएंगे। इसमें आना लाइसोसोम इस क्वेश्चन का आंसर है। सोलहवां क्वेश्चन देखिए, लेफ्टिनेंट गवर्नर जैसे जम्मू कश्मीर में मनोज सिन्हा जी हैं, है ना। अब इस सवाल का जवाब आप दें कि मनोज सिन्हा जी जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है वो किसने बनाए होंगे, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। कुछ बच्चे लगता है शेयर करने चले गए। चलो आंसर है इस क्वेश्चन का प्रेसिडेंट के द्वारा सत्रहवां क्वेश्चन, पता है आंसर क्या इस क्वेश्चन का? मोरेन रूलर जो मोरेन जो रूल था उसमें कॉइन्स किसके द्वारा बनवाए जाते थे या बनाए जाते हैं, मतलब सारा सिक्कों का दामोदर इनके पास ही था। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या? अच्छा क्वेश्चन, आंसर क्या इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइएगा। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, सिक्के किसके द्वारा, आंसर इस क्वेश्चन का, ठीक है, लक्षण अध्यक्षा। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बड़ा अच्छा काम था इनका, सिक, सिक्कों वाला काम। पुलित्जर प्राइज किस फील्ड में दिया जाता है बताइए, कौन सी फील्ड में ये प्राइज दिया जाता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? बड़ा सरल है, ठीक है, बहुत ही प्यारा मासूम सा सवाल, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि ये जो फील्ड है ये कौन सी है, जर्नलिज्म की फील्ड है। उन्नीसवां question, chairman drafting committee constituent assembly के कौन थे, इससे आसान कुछ नहीं हो सकता, सत्रह प्लस आराम से आने चाहिए, ठीक है, सबके आएंगे सत्रह प्लस। अभी हम दूसरा सेट स्टार्ट करेंगे, उसमें देखते हैं आप क्या स्कोर करते हो, लेट्स सी कि आपका कितना स्कोर कहाँ पे इंप्रूव होता है, ठीक है, और क्लास डेली सात बजे चलेगी। चलो आंसर क्या इस क्वेश्चन का, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का।
देखो सुप्रीम कोर्ट का जज बनने के लिए एक व्यक्ति को हाई कोर्ट में कितने साल वकालत करी होनी चाहिए बताइए। मतलब एक लिमिट है कि सुप्रीम कोर्ट का अगर आप जज बनना चाहते हैं तो आपको कितने साल वकालत की होनी चाहिए हाई कोर्ट में। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ध्यान रखना वकालत का अलग है और जज होने का अलग है, ठीक है, कि जज कितने साल रहे होने चाहिए और वकालत कितने साल, दोनों का फर्क है। आंसर इस क्वेश्चन का दस है, ठीक है, ध्यान रखना इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, दस है इस क्वेश्चन का आंसर। बड़ा अच्छा क्वेश्चन। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इक्कीसवां question, Netaji Subhash national institute of sports, ये कहाँ पे? अभी भारत कॉमनवेल्थ में बहुत प्यारा प्रदर्शन कर रहा है, अभी एक बहुत बड़ा अचीवमेंट जो है देखने को मिला है, अभी एक वुमेन टीम जीती है, है ना। तो लॉन जो गेम है उसमें पहली बार भारत जीता है गोल्ड सीधा। पटियाला इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, बाईसवां क्वेश्चन, लठमार होली यूपी के कौन से शहर में खेली जाती है बताइए। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, लठमार होली, है ना। आंसर क्या इस क्वेश्चन का, लठमार होली कहाँ पे? तो इस क्वेश्चन का लठ बरसाना, ठीक है, मतलब ऐसे भी याद रख सकते हो, लठ बरसाना तो यहीं पे बरसाए जाते हैं। Chief election commissioner appointed by whom, chief election commissioner को कौन अपॉइंट करते हैं जल्दी से बताइएगा। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? एक बच्चा कह रहा है सर प्रश्न में दम नहीं है। बेटा प्रोटीन खिला के आएगा फिर तो दम। अरे एग्जाम देखो कौन सा है और उसके सवाल देखो, ठीक है। अभी यूपीएससी का एग्जाम हुआ था, उसका दम देख लेना एक बारी थोड़ा सा, समझ रहे? पेपर को पेपर के हिसाब से करना है आपको। आंसर क्या इस क्वेश्चन का? प्रेसिडेंट इस क्वेश्चन का आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, चौबीसवां क्वेश्चन, सुपरनोवा। सुपरनोवा क्या है जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। देखो एग्जाम की रियलिटी को समझो, ठीक है, आप बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट या बहुत ज़्यादा आसान पे मत फोकस करा करो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे फोकस करा करो। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइएगा। अब ये कईयों के लिए आसान है, कईयों के लिए मुश्किल है, और प्रैक्टिस की बात है, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस की बात है। सुपरनोवा क्या है? अब सारे एस्ट्रॉइड लगा रहे हैं, आंसर ये ब्लास्टिंग स्टार है, समझ रहे हो? खेल को, खेल को समझो। लॉयन फिश इसमें से कौन सा है? व्हाट इज कॉल्ड, इसमें से किसे लॉयन फिश कहा जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या जल्दी से बताएंगे, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। अच्छा तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? अट्ठारह सही हुए सर। देखो इतना आसान पेपर कह रहे हो, अट्ठारह सही हो रहे हैं, पेपर में ऐसा ही पेपर आ गया अट्ठारह सही होंगे, दिक्कत हो जाएगी फिर।
आंसर है टेरियोसोलियन इस क्वेश्चन का आंसर है। चलो दूसरे सेट पे आते हैं, ठीक है। हम इस सेट ने थोड़ा सा प्रोटीन ज्यादा खाया है, समझ रहे हो क्या कहना चाहता हूं मैं, तो इस वजह से इसका सेट का टारगेट 25 में से 15 है। कोई कहेगा सर कल तो आप बढ़ा रहे थे, आज आप घटा रहे हो। मैंने धीरे धीरे प्रोटीन खिलाया ना हर एक सेट को, समझ रहे हो। तो अब हम सेट स्टार्ट कर रहे हैं, दूसरा सेट है 25 में से 15 लाने हैं, ठीक है। इस टारगेट को क्रॉस करना है, लेकिन ये 15 का टारगेट वो है हर एक बच्चे को क्रॉस करना है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, डिफ्यूजन ऑफ लाइट जो है वो किसकी वजह से होता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या जल्दी से बताइएगा। आंसर क्या इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइएगा। आंसर क्या कमेंट करेगा। जैसे भी ये क्वेश्चन है डिफ्यूजन किसकी वजह से होता है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बी इसका आंसर डस्ट पार्टिकल, सभी ने सही बताया, सही बात है। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, हेले कॉमेट अब कब विजिबल होगा, थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलो अब जैसे ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट है कि भाई हेले जो कॉमेट है, ठीक है, धूमकेतु ये कौन से वर्ष में आने के चांसेस है? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का दोस्तों, ये है बी सिक्स टू में आने के चांसेस है। तीसरा क्वेश्चन, भारत रत्न अवार्ड कौन से व्यक्ति को मिला था राष्ट्रपति बनने से पहले? कि वो राष्ट्रपति नहीं बने थे उससे पहले ही वो भारत रत्न सम्मानित थे। कमेंट करिए। वैसे तो बेसिकली सभी को भारत रत्न सम्मानित तभी किया जाता है जब वो राष्ट्रपति होते हैं, बेसिकली मतलब ये ट्रेंड है, और ट्रेंड को जो बदल डाले उनका नाम क्या? तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर है एस राधाकृष्णन, यूपीएससी इकोनॉमिक्स के 20 सवाल। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, चौथा क्वेश्चन देखिए, नेशनल स्पोर्ट्स ऑफ भूटान, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, नेशनल स्पोर्ट्स भूटान का कौन सा है? बड़ा आसान है क्वेश्चन, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? बड़ा आसान सा क्वेश्चन है। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, आर्चरी, तीर अंदाजी में बहुत ज्यादा होशियार होते हैं। डायनेस्टी ऑफ, देखिए जो कौन से टेम्परेचर में वाटर का मैक्सिमम डेंसिटी होता है, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। कौन से टेम्परेचर में वाटर का सबसे ज्यादा मैक्सिमम डेंसिटी होता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलो जैसे ये है 4 डिग्री सेल्सियस, सस्ता सवाल, मासूम सा। चलिए छठा क्वेश्चन देखिए, नेशनल स्पोर्ट्स डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? नेशनल स्पोर्ट्स, टेंशन मत लेना, अभी पांचवें क्वेश्चन में आएंगे आप, ये समझ लो कि 15 बोला है तो आखिर तक जाते जाते पावर बढ़ जाएगी क्वेश्चंस की, ठीक है। आप जो है 15 से लेके आगे 25 तक क्वेश्चन को बहुत ज्यादा ध्यान से करिएगा, ठीक है, ध्यान रखिए।
ऐसा नहीं है कि बस पेपर में पहले दो चार क्वेश्चन अच्छे आए तो खुश। उनतीस अगस्त इस क्वेश्चन का आंसर है। सातवां क्वेश्चन देखिए, तीसरा सेट भी होगा, हम थोड़ा स्पीड में कर रहे हैं चीजों को, अच्छे से हमारा कवर हो जाएगा। मेल्टिंग पॉइंट आइस का प्रेशर इंक्रीज करने पे डिक्रीज होता है, इंक्रीज होता है, जल्दी से बताइए। एक अच्छा क्वेश्चन है। मेल्टिंग पॉइंट आइस का प्रेशर को इंक्रीज करने पे डिक्रीज होता है या इंक्रीज होता है, जल्दी से बताइए। चलो, है ना, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? डिक्रीज इंक्रीज का आंसर है कि भाई डिक्रीज होता है, ठीक है। आठवां क्वेश्चन है, first defence minister of India, पहले भारत के डिफेंस मिनिस्टर कौन? उम्मीद है सबको आता है ये क्वेश्चन। चलो तो बताओ आंसर क्या इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, है ना। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर है बलदेव सिंह। इस क्वेश्चन का आंसर। एक और क्वेश्चन देखिए, ninth question, type of glass is use in making optical instruments. बताइए ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स बनाने में कौन सा इसमें से ग्लास यूज होता है? कमेंट करिएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, कमेंट करिए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, एक अपडेट डाल रहे थे आप ही के लिए, फ्लिंट ग्लास इस क्वेश्चन का आंसर। एक और क्वेश्चन देखिएगा, दसवां क्वेश्चन बताएं, ठीक है। लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम जो है किताब के ऑथर कौन है, जल्दी से बताइएगा। डियर आज मैक्सिमम सेट करना स्टार्ट कर देंगे, अब आपकी हैबिट बढ़ाएंगे, तीन की जगह चार सेट करने की। आज तो खैर तीन ही सेट लाया हूं, लेकिन कल से आपको पंद्रह पंद्रह मिनट के टाइम में ड्यूरेशन में होगा, तो एक घंटे में हम पूरे चार सेट करेंगे, पंद्रह मिनट ईच, ठीक है, ध्यान रखिएगा। कल से आपको चार सेट मिलने वाले हैं इसी टाइमिंग पे। नेल्सन मंडेला इस क्वेश्चन का आंसर। ग्यारहवां क्वेश्चन देखिए, वाटर ट्रांसपोर्ट जो है किसके थ्रू होता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा।
एक बच्चा कह रहा है सर आप क्लास में सामने आके खड़े हो जाते हो, बेटा दूर से तो इंस्ट्रक्शन दूंगा नहीं, भाई ये वाला क्वेश्चन करा दो, सामने तो आना पड़ेगा ना, है ना। और ना ही मैं अदृश्य हूँ। जायलम इस क्वेश्चन का आंसर है। बारहवां क्वेश्चन देखेगा, फर्स्ट भारत रत्न मरणोपरांत किन्हें मिला था? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताएगा। प्यारी बातें करते हो बिल्कुल ही। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, देखो भारत रत्न मरणोपरांत किन्हें मिला था, तो आंसर है लाल बहादुर शास्त्री जी को, ठीक है। हाँ सर इतना भी सामने नहीं है, ये हुई ना बात। आंसर है आईएमएफ के हेडक्वार्टर कहाँ पे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। आईएमएफ के हेडक्वार्टर कहाँ पे, जल्दी से बताइएगा। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? कुछ ज्यादा ही आसान क्वेश्चन है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, Washington DC. Fourteen question, Mount Everest की हाइट क्या है? सही हाइट लगाना, इतनी मत लगा देना कि पूछा हो आपसे दिल्ली से पंजाब का और आप दिल्ली से अमेरिका पहुंचा दो, ठीक है, समझ रहे हो क्या कहना चाहता हूं, कॉमन सेंस। आंसर क्या इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइएगा। अरे बात तो यही होगी ना, मीटर किलोमीटर वाली। सी लगा रहे कुछ बच्चे। बेटा जस्ट इमेजिन अगर आप 8000 किलोमीटर में लेके जाओगे तो कहां पहुंचोगे, समझ रहे हो? एक बार इमेजिन करना क्लास एंड होने के बाद, ठीक है, जस्ट इमेजिन दूर की दृष्टि से। पंद्रहवां क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, हैरी पॉटर की सीरीज किसने स्टार्ट करी थी? आंसर क्या इस क्वेश्चन, बड़ा आसान सरल सवाल है, बच्चा है, मासूम है, ठीक है, बच्चों के लिए बनी थी हैरी पॉटर, कुछ बच्चे आज तक भी देखते हैं, समझ रहे हो, झाड़ू में बैठे हुए इंसान को उड़ता हुआ। आंसर है इस क्वेश्चन का जे के रोलिंग, इस क्वेश्चन का आंसर है। सोलहवां सवाल पता है, रियल नेम मुमताज महल, देखिए मुमताज महल को कौन नहीं जानता, ठीक है, लेकिन अभी बताइए इनका रियल नाम क्या है, समझ रहे हो? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ताजमहल बना था, सही है, ऐसे ही होना चाहिए। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर है कि इनका नाम था बानू बेगम, ठीक है, पहला नाम आप पढ़ लीजिएगा। सत्रहवां सवाल देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, फंक्शन हैवी वाटर का न्यूक्लियर रिएक्टर में क्या होता है? इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर। बेटा डेली आया करो सात बजे, टेस्ट भी हो जाएगा, माइंड फ्रेश भी हो जाएगा अगर पूरे दिन से पढ़ रहे हो, ठीक है, और प्रैक्टिस भी हो जाएगी। ऐसा होता है कि पूरे दिन अगर आप पढ़े हो, शाम को एक टेस्ट देना जरूरी है। मैं जो है ये एडवाइस इसलिए दे रहा हूँ कि ये सक्सेसफुल होता है इससे बच्चा। अगर आप पूरे दिन पढ़ रहे हो, सात बजे एक टेस्ट दे दो बढ़िया सा जीके का, अपने आप माइंड फ्रेश हो जाएगा, ठीक है, और प्रैक्टिस भी। आंसर इस क्वेश्चन का स्लो डाउन करता है न्यूट्रॉन की स्पीड को। अठारहवां question, world largest river Majuli island कौन सी स्टेट, स्टेट नहीं रिवर पूछा है, गजब है यार, कौन सी नदी पर ये बना हुआ है? असम। आसान है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आंसर क्या होगा?
चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, आंसर है ब्रह्मपुत्र। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए, what is silk produce from? ये जो भी बच्चा जो कम फॉर फन वाली कैटेगरी का है ना, कि मतलब क्लास में सिर्फ फन के लिए आते हैं, बेटा पेपर में भी कम फॉर फन वाले कंसेप्ट यूज होगा फिर, समझ रहे हो? तैयारी करके आया करो टेस्ट देने के लिए कि मतलब हाँ टेस्ट देना है जी के, पढ़ के आया करो थोड़ी सी। चल तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है सिल्क वॉर्म प्यूपा से ये प्रोड्यूस होता है। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। बताइए डू और डाई का स्लोगन किसने दिया था? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। मैं बस वो बच्चे देख रहा हूँ जो इस सवाल का जवाब गलत कर रहे हैं। सुभाष चंद्र बोस जी ने डू और डाई का स्लोगन दिया था, गजब। ठीक है, फिर तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, किसने दिया था? महात्मा गांधी जी ने। चल तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का? सही जा रहे हो। इक्कीसवां क्वेश्चन, प्रेसिडेंट रूल जो है इसका मतलब क्या है कि मतलब इसमें स्टेट किसके हाथ में आ जाती है? जब प्रेसिडेंट रूल लग जाता है, कहने का मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी लग गई, तो फिर किसके हाथ में, किसके हाथ में आएगा? मतलब जो रूल है वो किसके हाथ में आएगा, जल्दी से बताइएगा। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? देखो उसमें क्या होता है कि गवर्नर के हाथ में सारी पावर आ जाती है। ठीक है, बड़ा सिंपल सा, राष्ट्रपति के थ्रू, मतलब राष्ट्रपति के पीछे प्राइम मिनिस्टर होते हैं, प्राइम मिनिस्टर के थ्रू, राष्ट्रपति के थ्रू गवर्नर जो है काम करते हैं। समझ रहे हो कितनी बढ़िया चेंज चल रही है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? बाईसवां question, mid day meal scheme जो है कौन से वर्ष में स्टार्ट की गई थी? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताएंगे। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, मिड डे मील स्कीम जो है कब स्टार्ट की गई थी? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? <clears throat> बेटा ये अगस्त का महीना बेइज्जती चलेगी आपकी, अगस्त के महीने में हम ज़्यादा बेइज्जती करते हैं। आप पहले पहला दिन है, कम हो रही है, आओ पूरा महीना आपको बेइज्जती के साथ साथ बहुत कुछ फील कराएंगे जिससे आपको लगेगा यार पढ़ लेना चाहिए। ठीक है, आओ लेकिन इस क्लास में पता चले थोड़ा सा कि आप क्या कर रहे हो। 1995 इस क्वेश्चन का आंसर है। मिड डे मील स्कीम बहुत इंपॉर्टेंट है वैसे ना। बताइए मेटल मोस्ट डक्टाइल कौन सा है? ठीक है बताइए। तीसरे सेट को सिर्फ और सिर्फ 12 मिनट में करना है, टारगेट रहेगा 12 मिनट में 25 में से कितने नंबर लाने हैं, 25 में से 25। ठीक है, ध्यान रखिएगा। आंसर इस क्वेश्चन का गोल्ड है। 24वां क्वेश्चन देखिएगा, हैवी वाटर का क्या केमिकल फॉर्मूला है? ठीक है, इफ अगर आप इस सवाल का जवाब नहीं बता सकते तो आप अपने नाम के पीछे मतलब आगे लगवाइएगा, प्रीफिक्स लगवाइएगा, ज़्यादा बढ़िया रहेगा, सफिक्स नहीं, सफिक्स चेंज नहीं करना है, प्रीफिक्स लगवाइएगा हैवी ड्राइवर। बताओ आंसर क्या इस क्वेश्चन का, हैवी वाटर का केमिकल फॉर्मूला क्या है, जल्दी से बताइएगा।
क्या आंसर सही है? चलो जी, कुछ बच्चे अभी भी बुरे हाल हैं। डिड यू इस क्वेश्चन का आंसर है, कुछ ही है यहाँ पे, ऐसे नहीं करना था। ड्यूस जो है कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड, ये वर्ड किससे रिलेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर है जल्दी से बताइए। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। तीसरा सेट हर कोई करना, ठीक है, ध्यान रखना। अगर आपने बहुत मेहनत करके आप दूर तक पहुंचे हो ना, मंजिल तक पहुंचना बहुत जरूरी है। और तीसरा सेट करके ही आपको फाइनल एनालिसिस होगा कि आप डेली क्या करते हो। और तीन सेट, तीन ही चार सेट होंगे कल से। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? टेनिस इस क्वेश्चन का आंसर है तीसरा सेट। पहले मैंने सत्रह नंबर का टारगेट दिया, फिर मैंने और कम कर दिया कि पंद्रह नंबर बताओ, पंद्रह नंबर ला के देखो। अब मैं आपको फाइनली कह रहा हूं कि आपको पच्चीस में से पच्चीस लाने हैं। और मैं आपको इस चीज़ की श्योरिटी दे रहा हूं कि जितने बच्चे हैं उसमें से फिफ्टी परसेंट बच्चे बीस प्लस आराम से लाएंगे। अब देखते हैं कि आप उन बीस पचास परसेंट बच्चों में से हो कि नहीं हो, ठीक है। It's all depends on you. पहला क्वेश्चन, गौतम बुद्धा का मृत्यु, जो पहले क्वेश्चन से आपको समझ आ रहा होगा कि हमें हाँ बीस प्लस आराम से आ जाएंगे। बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का, गौतम बुद्ध की मृत्यु कहाँ पे हुई थी, जल्दी से बताइएगा। हेलो डियर, गुड इवनिंग, सात बजे आइएगा, अच्छी लगेगी हमें भी गुड इवनिंग आपकी की हुई, समझ रहे हो, टाइम पे करो, wifistudy पे टाइम पे आके गुड इवनिंग करो। खुशीनगर इस क्वेश्चन का आंसर है। यूपी दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, कृष्णा नदी, which of the following is the tributary of Krishna नदी, बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का। लाने हैं बीस प्लस और कुछ बच्चों को पच्चीस। चलो तो सारी हैं। एक और क्वेश्चन देखिए, तीसरा क्वेश्चन, दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी कौन सी है? सबसे बड़ी डेमोक्रेसी बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बेटा टेलीग्राम चैनल है एक, aman sir wifistudy, आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं, देखो मैं आपको गाइडेंस तो दूंगा लेकिन आपको उसके लिए कनेक्ट होना पड़ेगा, सो डैट कि मैं आपको बता तो सकूं क्या क्या कर सकते हो आप, ठीक है, लेकिन थोड़ा मजे से, ऐसा सीरियस होकर नहीं पढ़ना है। आंसर है इस क्वेश्चन का इंडिया, हमारे साथ अगर पढ़ना है तो आंसर। सिंगला नेशनल पार्क जो है कौन सी स्टेट में, कमेंट करिएगा, थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? सिंगला नेशनल पार्क कौन सी स्टेट में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? सिंगला नेशनल पार्क कौन सी स्टेट में? चलो एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर है वेस्ट बंगाल, ठीक है, है ना। तो ये क्वेश्चन बड़ा मुश्किल था, अगर सेट के हिसाब से देखा जाए तो ये डिफिकल्ट क्वेश्चन में से। लार्जेस्ट कोस्टल लेक कौन सी स्टेट में, बड़ा प्यारा क्वेश्चन, कोस्टल लेक कौन सी स्टेट में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? तमिलनाडु लगाएंगे या वेस्ट बंगाल या आसाम या उड़ीसा? अच्छा क्वेश्चन है, गजब, मुश्किल है थोड़ा सा क्वेश्चन।
चलो एक और क्वेश्चन देखते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, उड़ीसा इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, जिसका भी ग्रुप डी का एग्जाम है वो इस सीरीज को जरूर अटेम्प्ट करते जाना, क्योंकि मैं चार बजे साइंस करा रहा हूँ तो ग्रुप डी वालों के लिए भी मैं लिखवा नहीं रहा, क्योंकि यार सारे एग्जाम में लिखवा नहीं सकता, और ये मैं कहूँगा नहीं कि all of the all all exam है, है ना, वो भी नहीं है। लेकिन जो मैं बोल रहा हूँ ना कि ग्रुप डी के लिए, एसएससी के लिए, दिल्ली पुलिस के लिए है, तो उनके लिए है, और यूपी पेट वाले बच्चे भी ट्राई कर सकते हैं क्वेश्चन सारे। आंसर है जयपुर इस क्वेश्चन का आंसर। हवा महल लाने हैं पच्चीस में से पच्चीस आ सकते हैं, मैं आपको अभी बता रहा हूं। गैंडियाकोटा वैली जो है कौन सी स्टेट में है, ठीक है, पेपर को एक हिसाब से बनवाया जाता है। ये वाले पेपर मैं खुद बनाता हूँ, सात बजे की एक क्लास और चार बजे के साइंस के क्वेश्चन बनवाता हूँ, मतलब टाइप तो नहीं करूंगा ना यार। चलिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का, ये कहाँ पे आंसर इस क्वेश्चन का, आंध्र प्रदेश। अच्छा क्वेश्चन था, आठवां क्वेश्चन देखिए, जलियाकट्टू जो फेस्टिवल है कौन सी स्टेट में, ये सारे क्वेश्चन आपने कहीं ना कहीं पढ़े हुए हैं। एक्यूरेसी चेक कर रहे हैं अभी हम इसमें, इसमें आपकी नॉलेज नहीं चेक हो रही तीसरे सेट में, पहले दो सेट में हो रही थी, इसमें मैं नॉलेज नहीं चेक कर रहा, मैं एक्यूरेसी चेक कर रहा हूँ, पेपर में एक्यूरेसी मैटर करती है आपकी। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, आंसर है तमिलनाडु। केरला आ जाता तो कंफ्यूज हो जाते बच्चे। साइमन कमीशन का प्रोटेस्ट किसने किया था और उनकी मृत्यु हुई थी, वो शहीद हुए थे। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से कमेंट करेंगे। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी जल्दी आंसर है लाला लाजपत राय। क्योंकि हम 7:45 पे एंड कर देते हैं तो कल से चार सेट हो जाएंगे, कि हम आठ बजे एंड करें, चार सेट पूरे करें। चलिए दसवां क्वेश्चन देखिए, बताइए first women ruler of Delhi, Delhi की पहली महिला शासक और आखिरी भी कह सकते हैं, आखिरी नहीं वैसे भारत शासक भी नहीं कहेंगे। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। रजिया सुल्तान। ग्यारहवां question, Ganga of South India, question सोच समझ के लगाना, दोबारा कह रहा हूं ये मैंने कराया है क्वेश्चन, दस नहीं बीस बारी कराया हुआ, गलत मत करना प्लीज। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताएगा। एक्यूरेसी टेस्ट है बस, ये नॉलेज टेस्ट नहीं है तीसरा सेट, ध्यान रखिएगा। आंसर इस क्वेश्चन कावेरी गोदावरी मत लगाओ, अब आपको रीजन क्या ही दें, आपको बता दिए सोबरी, ठीक है। टेलीग्राम चैनल ये ज्वाइन करना आपको। बारहवां क्वेश्चन देखिएगा, सेंट्रल पोटैटो रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पे, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करिएगा, कोई भी डाउट होता है किसी भी समय पूछ सकते हैं, ठीक है। लाइव क्लास में, अनअकैडमी क्लासेस में पूछ सकते हैं आप, ठीक है। थोड़ा स्टूडेंट उसमें कम रहते हैं तो आप अच्छे से अपना डाउट पूछिएगा, उसके लिए आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाइए, ठीक है। चलो तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का, शिमला है। शिमला के साथ <laughs> समझ रहे हो क्या कहना चाहता हूं मैं, आसान है। ग्राम पंचायत के लिए कौन सा आर्टिकल है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए।
ग्राम पंचायत के लिए कौन सा आर्टिकल है? अभी लगातार पंद्रह दिन कौन टेस्ट देने वाला है? एक बार यस लिख दो, जो जो पंद्रह दिन टेस्ट देने वाला है। यस लिखना, पंद्रह दिन टेस्ट देने वाले, जो पंद्रह दिन टेस्ट देने वाले हैं वो यस लिख देना एक बारी, ठीक है। सात बजे आके, साढ़े सात बजे आके नहीं, बेकार है फिर साढ़े सात बजे आके देना, ठीक है। फिर तो नहीं आया तो बढ़िया है, घूमने चले जाना, रनिंग करने चले जाना बढ़िया से, ठीक है, या फिर और कहीं अगर साढ़े सात बजे आना चाहते हो तो। Answer story of my experiment with truth जो है इसके ऑथर कौन है, जल्दी से बताइएगा। Story of my experiment with truth, ठीक है, इन्होंने बहुत कुछ सच लिखा है इसमें, सत्य और अहिंसा। अच्छा, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर महात्मा गांधी जी। पंद्रहवां क्वेश्चन, एलिसा टेस्ट कौन सी डिसीज को डिटेक्ट करता है, बताइए। अरे एलेक्सा तो आपकी वॉइस डिटेक्ट करता है ना, एलिसा टेस्ट पूछा हमने। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। ओके डियर शुभ शुभी, चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? एड्स इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? फिफ्टीन क्वेश्चन। अर्जुन अवार्ड किस फील्ड में दिया जाता है? पेड़ा लड्डू, ओके पेड़ा लड्डू साइड हो जाते हैं हम। अरे हम बड़ा मीठा रखे हो यार। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर इस क्वेश्चन का स्पोर्ट्स इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, सत्रहवां क्वेश्चन, बताइए इस क्वेश्चन का डायरेक्ट चेंज वेपर का सॉलिड में या फिर सॉलिड का वेपर में किस में होता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। चलिए तो आंसर क्या है जैसे इस क्वेश्चन का, देखो जैसे ये क्वेश्चन है सब्लिमेशन है, ठीक है। आप समझ रहे हो मैं पहले टेस्ट में जो टारगेट दिया था वो टारगेट सोच समझ के था कि भैया हाँ इतना ही आएगा। अभी मैं टारगेट, मैं कल आपको चार सेट के स्कोर बता दूंगा आप कितना ला सकते हो, और आपको उतना ही, उतना भी ले आओगे तो काफी होगा। यहाँ पच्चीस में से पच्चीस लाए जा सकते हैं, इसलिए बोल रहा था पच्चीस में से पच्चीस लाओ, ठीक है। अठारहवां क्वेश्चन देखिए, राजा रानी टेम्पल कहाँ पे करंट अफेयर में भी रहा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? कल मैं आपको थोड़ा मिसलेनियस टाइप क्वेश्चन कराऊंगा तो कल डिफिकल्ट होगा क्वेश्चन थोड़ा ज्यादा, ठीक है। और चार बजे के साइंस के क्वेश्चन बड़े खतरनाक होने वाले हैं कल wifistudy पे, ध्यान रखिएगा। दो सेट होते हैं, पंद्रह मिनट का और एक घंटे का, ठीक है। साइंस पंद्रह मिनट, जीके एक घंटा, एक घंटा पंद्रह मिनट में तैयारी। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? उड़ीसा, जो सब पे भारी। एक और क्वेश्चन देखिए, हाईएस्ट पीक साउथ इंडिया के, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए।
बेटा कराने को मैं आपको थ्योरी करा दूं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पेपर से एक दिन पहले मैं कहूँगी यार थ्योरी पढ़ो, फिर तो मैं आप ही का नुकसान करवा रहा हूँ, ठीक है। पेपर से पंद्रह दिन पहले थ्योरी को रिवाइज कर सकते हैं अगर आपका पेपर नहीं है। पेपर है तो क्वेश्चन कर रहे हैं, आपको प्रैक्टिस करनी है, टेस्ट करने हैं आपको। आंसर क्या इस क्वेश्चन का? अनय मोदी इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, बीसवां question, first women prime minister of the world Sri Lanka के बने थे। आंसर क्या इस क्वेश्चन का? चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? अभी श्रीलंका में बात नहीं बन रही, उस समय पहले प्राइम मिनिस्टर बने गए थे वुमेन। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर है श्रीमोका भंडारा के। एक और क्वेश्चन देखिए, इक्कीसवां क्वेश्चन, हमारा तिरंगा किसने डिजाइन किया था? बताइए, बड़ा आसान सवाल है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा इक्कीसवें क्वेश्चन का आंसर। पार्टिसिपेट करो मैक्सिमम, फिर टेलीग्राम पे जुड़ जाना। हर बच्चा, कोई भी बच्चा मिस मत करना, क्योंकि मैं अभी आपको पीडीएफ भी शेयर करूंगा सारी, ए टू जेड पीडीएफ आती है अपनी। आंसर इस क्वेश्चन का सी, बाईसवां क्वेश्चन सी, मतलब बाईसवां क्वेश्चन देखो, कौन से फॉरेस्ट में शैवाल या मोसिस पाए जाते हैं? एल्गेस एंड जो हैं ये कौन से टाइप के फॉरेस्ट में पाए जाते हैं? टेस्ट की टाइमिंग सात बजे है, ठीक है, और गेस्ट की टाइमिंग साढ़े सात बजे है, मतलब साढ़े सात में सेवन फोर्टी फाइव चीफ गेस्ट की, ठीक है। समझ रहे हो क्या कहना चाहता हूं मैं? आप चीफ गेस्ट बन के ना आए, स्टूडेंट बन के आए, टाइम पे आए सात बजे। चलिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का? तुंद्रा फॉरेस्ट इस क्वेश्चन का आंसर है। तेईसवां क्वेश्चन बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का? हड़प्पन सिविलाइजेशन की डिस्कवरी किसने करी थी? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? अब लास्ट में जो कहेगा ना गुड इवनिंग सर, वही है हमारे आज के चीफ गेस्ट, देखते हैं कौन है। हड़प्पन सिविलाइजेशन की डिस्कवरी किसने करी? आंसर क्या इस क्वेश्चन का? दयाराम साहनी जी के द्वारा। चौबीसवां क्वेश्चन, अफ्रीका की कौन सी लेक से इक्वेटर पास करता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताएंगे। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताएंगे। 1921 में। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, है ना, इस क्वेश्चन का आंसर है Victoria lake, very famous and very important question, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। पच्चीसवां क्वेश्चन खतरनाक सवाल है, एक यही क्वेश्चन आपके 25 में से 25 की रेस को कम कर सकता है, मतलब आपको 24 पे ला सकता है अगर आपके 25 नंबर आ रहे होंगे। ऑर्गेनिक एवोल्यूशन पहली बार किसने एक्सप्लेन किया था? 25 में से 25 आ रहे होंगे तो अभी 24 हो जाएंगे इस क्वेश्चन से। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का?
बेटा सभी के जो यूनिक नाम है ना वो तो जल्दी याद होते हैं, ठीक है, तो डोंट वरी, पता चल जाता है हमें कौन स्टार्टिंग में आता है, कौन पीछे से, कौन बीच में। मैं उम्मीद ये करता हूँ स्टार्टिंग में आओ, और मैं बस इसी क्लास में कहता हूँ और चार बजे जहाँ पे टेस्ट कराता हूँ वहाँ पे कहता हूँ टाइम पे आओ, अदरवाइज आप मज़े से आओ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। टेस्ट टाइम पे देने हैं, है ना, उसका पर्पस सोल्व होगा तभी। लमार्क किसका आंसर हो गया क्वेश्चन गलत, कई होगा। चलो तो अब मैं सीधी सलाह दूंगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो अमन सर wifistudy और मुझसे कनेक्ट हो, ठीक है, सो डेट कि हम एक अच्छे तरीके से क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकें। पंद्रह दिन आप मेरे साथ जुड़े रहे, मैं आपको बता रहा हूँ आपने कहीं पे भी कितना भी पढ़ा हो आपको फायदा अभी होगा पंद्रह दिनों में जो आप रिवाइज कर लेंगे। मैं आपको दोबारा बताऊंगा, सिर्फ और सिर्फ रिवीजन, बहुत कैड़े वाली रिवीजन चाहिए पंद्रह दिन। आप रिवीजन पे फोकस करिए, मैं सारे टारगेट रिवीजन पे रख रहा हूँ। Telegram channel Aman sir wifistudy, शाम को सात बजे ये क्लास हर दिन होती है, क्लास नहीं टेस्ट होता है, ठीक है। फुल एनर्जी के साथ पूरा माइंड फ्रेश होना चाहिए, एक्टिव होने चाहिए आप, तभी आपका स्कोर बनेगा। ये ज्वाइन कर लीजिए, सर्च कर लीजिए। अगर आप मुझसे प्लस में पढ़ना चाहते हैं, देखिए आप थ्योरी पढ़ें प्लस में, मैं ये नहीं कहता मैं थ्योरी नहीं पढ़ा रहा, मैं इवन यूट्यूब पे भी पढ़ाता हूँ, लेकिन अभी मैं लॉन्ग टारगेट देखते हुए कि आप आगे तीन चार महीने में जो एग्जाम देने वाले हैं उसके लिए मैं आपके लिए कोर्स लेके आ चुका हूँ। पूरी थ्योरी पढ़ना चाहते हैं, LIVEAMAN कोड यूज़ करें अनअकैडमी पे और जुड़ जाए, पूरे डिस्काउंट लीजिए और रेगुलर क्लास मिलती है अनअकैडमी प्लस पे आपको, जैसे आपको यहाँ पे मिलती है लेकिन वहाँ पे थ्योरी होगी पूरा कंप्लीट, सारे सब्जेक्ट सब कुछ आपको मिलेगा। सेशन को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मोस्ट इंपॉर्टेंट टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, अमन सर wifistudy, ठीक है, जिससे कि मैं आपको गाइड कर सकूं अच्छे से, ठीक है। चलिए मिलते हैं सात बजे क्लास, डेली देखिए, टेस्ट करिए अपने आप को और पंद्रह दिन रिवीजन फुल करिए। डियर ग्यारह बजे का क्लास होता है प्लस का, बाकी इस समय आप टेलीग्राम पे जुड़ जाएं, आपको सारी क्लासेस का लिंक मिलता रहेगा, ठीक है। ओके बाय। गेस्ट बन के मत आएगा।